Hello friends, welcome back to our channel Study Tech. आप सभी का हमारे Study Tech चैनल में स्वागत है। सो, आज की वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है because हम लोग ओवरऑल डिस्कशन अबाउट करेंगे Agni5 के ऊपर, ठीक है। तो न्यूज़ में बहुत ज़्यादा है Agni5 क्यों है, हम लोग ये देखने वाले, why will why is in news क्यों है, Agni5 है क्या एक्चुअली, ठीक है। इसके स्पेसिफिकेशन को देखेंगे। रिसेंटली अभी ये लॉन्च हुआ है, ठीक है। रिसेंटली अभी ये Agni5 लॉन्च हुआ है, कब? Twenty seventh of October twenty twenty one, twenty seventh of October twenty twenty one को ये लॉन्च हुआ है, जो कि इसका यूज़र ट्रायल था। ओके, इससे पहले ये सात बार लॉन्च हो चुका है, ठीक है, सात बार लॉन्च हो चुका है इससे पहले। ओके, वो भी हम जानेंगे कि कब कब ये लॉन्चिंग हुआ है, ठीक है। सो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला guys for all those student who are actually preparing for competitive exams के लिए जो तैयारी कर रहे हैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू से ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला, because you will get a specification of Agni5 के स्पेसिफिकेशन इन this video आपको मिल जाएगा। And why is in news ये मिल जाएगा आपको। And what is the differentiation of, what is the difference differentiate between Agni 5 and China's missile, Chinese missile और इंडिया के Agni5 के बीच में डिफरेंस क्या है वो भी हम इस वीडियो में देखने वाले हैं, ठीक है। और चाइना इसको अपोज क्यों कर रहा है वो भी हम देखने वाले हैं। बिफोर स्टार्टिंग और moving to our video, I request you all guys to do like share and subscribe my channel. मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि please like share and subscribe जरूर करें, ठीक है। सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा तो फिर click on a bell icon to get latest video update. Bell icon पर भी क्लिक कर दीजिएगा कि आपको हमारी वीडियो की अपडेट मिलते रहे, ठीक है। तो मूव करते हैं हम अपने न्यूज़ के ऊपर। जैसा कि जैसा कि मैंने आपको बताया कि ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अक्टूबर को ट्वेंटी ट्वेंटी वन में ये Agni5 का, Agni5 का लॉन्चिंग हो गया है, ठीक है। इससे पहले हम आपने वीडियो आगे बढ़ाएं, कुछ इसके बारे में देख लेते हैं कि क्या क्या एक्चुअली इसके अंदर है, ठीक है। Agni 5 can reach the northern most part of China. बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट। प्लीज़ गाइज आप जहाँ पर नोट्स बना रहे हैं उसको आप जॉट डाउन कर लीजिए कि it's a cover और it can reach even the northern most part of China के नॉर्दर्न मोस्ट पार्ट में वो रीच कर सकती है, पहुँच सकती है with the strike range of about 5000 kilometre, ठीक है। Strike range of about 5000 kilometre. India successfully test fire surface to surface strategic missile Agni 5 that strike target up to 5000 kilometre with high degree of accuracy, ठीक है। ये high degree of accuracy word use किया हुआ है यहाँ पर। क्यों ऐसा high degree of accuracy word use किया हुआ है? क्योंकि आप रिसेंटली अगर आप न्यूज़ से वाकिफ़ होंगे तो चाइना ने एक रिसेंटली मिसाइल लॉन्च किया था और चाइना ने मिसाइल लॉन्च करने के बाद उसने क्या किया था, उसकी जो मिसाइल थी लगभग 20 से 30 किलोमीटर की रेंज से उसका जो टारगेट था, जो टारगेट चूज़ किया गया था वो चूक गया था, ठीक है। तो उसके लिए बताया गया कि उसकी एक्यूरेसी उतनी थी नहीं, लेकिन हाँ वो कैपेबल था कि उसने ऑर्बिट के चारों, जो लोअर ऑर्बिट है उसके चार चक्कर लगा लिए, चारों चक्कर लगाए और उसके बाद वो अपने मिसाइल का था। तो it's was a very amazing moment for the Chinese people, ठीक है, चाइनीज पीपल के लिए as well as for the world, ठीक है। इनफैक्ट आपको अगर ये न्यूज़ देखे होंगे तो आप जान जानते होंगे कि UN, UK and Russia, all the countries were surprised by having such type of technology with China. China के पास इस टाइप की भी टेक्नोलॉजी आ गई है तो वो लोग सरप्राइज हो गए to see such type of launching. But आपको पता है कि अगर ये न्यूज़ जब मीडिया में लीक हो गई थी ये सब बातें, तो चाइना रिफ्यूज़ कर दिया। चाइना ने बोला कि वो एक स्पेसक्राफ्ट था ना कि मिसाइल था। उसने इस बात को लगाकर वहाँ से बचने की कोशिश की, but it was clearly as we have seen the video that it was a missile, एक मिसाइल था वो, ठीक है। इसलिए यहाँ पर high degree of accuracy use किया गया है, because जब आप देखें कि जब Agni5 को, पहली बात तो Agni5 क्या है, Agni 5 surface to surface ballistic missile है, ठीक है। आपको पता है surface to surface, surface to air, air to surface, air to air, ये सारे मिसाइल के बारे में मैंने एक बार पहले ही डिस्कशन कर चुका है, ठीक है, कि कौन कौन से टाइप के मिसाइल है। तो मैं आपको इस वीडियो के लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप प्लीज़ वहां जाकर भी देख सकते हैं इसके, अगर आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन डीपली में चाहिए होगा तो, ठीक है। तो सरफेस टू सरफेस मतलब कि सरफेस से छोड़ा गया और सरफेस पे ही कहीं जाकर अटैक हो तो उसको हम सरफेस टू सरफेस बोलते हैं, ठीक है। ये ज़्यादातर मिलिट्री पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता है against the against the terror countries और टेररिस्ट, ओके। जो, जो ये मिलिट्री के बैटल फील्ड्स में ये यूज़ किया जाता है, मिलिट्री बेस उड़ाने में, जिसके दुश्मन के मिलिट्री बेस उड़ाने में काम आता है, ठीक है। सो इसकी रेंज बताई गई है अप टू 5000 किलोमीटर, लेकिन चाइना अभी इस, इस चीज़ को भी लेके इसको क्या करता है, अपोज करता है, बोलता है नहीं इंडिया हमसे क्या करते हैं, इसकी रेंज को छुपा रहे हैं। इसकी रेंज है लगभग 8000 से 9000 किलोमीटर के आसपास इसकी रेंज है, ठीक है। और ये Agni5 क्या है, एक intercontinental ballistic missile project. और ये कब स्टार्ट हुआ था, लगभग 10 साल हो गए इस प्रोजेक्ट को स्टार्ट होते हुए, ठीक है। इसकी मैं अगर आपको हिस्ट्री बताऊंगा तो you will be amaze, you will be amaze to know the history of this Agni 5 missile, ठीक है। Agni 5 Missile के मैं आपको बताऊं कि इससे पहले सात टेस्ट, सात बार टेस्ट हो चुके हैं Agni 5 Missile के। और Agni5 से पहले भी बहुत सारे मिसाइल्स आए हैं, जैसे अग्नि 1, अग्नि 2, अग्नि 3, अग्नि 4 एंड लास्ट आया Agni5। और अग्नि 6 के ऊपर क्या चल रहा है, अभी भी वर्क चल रहा है, वो अंडर डेवलपमेंट में है अभी अग्नि 6, ठीक है। वो जब आ जाएगा तो it will be very much, मतलब इंडिया के पास भी टेक्नोलॉजी में बहुत ज़्यादा इंडिया आगे निकल जाएगा। तो ठीक है, अभी मैं आपको बता दूं कि जो मिसाइल थी, मिसाइल उससे ये इससे पहले 7 बार टेस्ट कर चुकी है, ठीक है। 7 बार कब कब टेस्ट किए आप प्लीज़ नोट डाउन कर लीजिए। पहली टेस्ट हुई थी 19 अप्रैल को, ठीक है, 19 अप्रैल 2012 को पहली टेस्ट हुई थी, ठीक है। ये किसकी, Agni5 की पहली टेस्टिंग हुई थी, ठीक है। ये फायर किया गया था बाय the DRDO, DRDO के द्वारा फायर किया गया था, और डीआरडीओ के द्वारा from Wheeler Island, Wheeler Island, Wheeler Island of the coast of Odisha, ठीक है। उड़ीसा के कोस्ट से व्हीलर, जो कि जहाँ कहाँ पर व्हीलर आइलैंड है, वहाँ से डीआरडीओ के द्वारा 19 अप्रैल 2012 में Agni5 को पहली बार लॉन्च किया गया था। It was the first launch, ठीक है। आप इसको प्लीज़ नोट डाउन कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। सेकंड क्या हुआ था, सेकंड कब हुआ था? सेकंड हुआ था 15 सितंबर 2013 को, 2013 को सेकंड हुआ था, ओके। थर्ड कब हुआ था? 18 जैन को हुआ था, ठीक है, 18 जैन को, जो कि 2018 के आसपास हुआ था, ठीक है। फोर्थ कब हुआ था? लगभग आपको मैं बता दूं 3 जून को आसपास हुआ था, दो, 2018 में हुआ, ठीक है। फिफ्थ हुआ 10 दिसंबर को, ठीक है, 10 दिसंबर को हुआ, ठीक है। फिफ्थ और सिक्स और सेवेंथ हुआ वो भी इसी के डेट के आसपास हुआ था, ठीक है, जो 2018 में था। 2018 में 3 मिसाइल लॉन्च की गई थी, तीनों मिसाइल कब कब, एक 18 तारीख को, एक 3 तारीख को और एक 10 तारीख को। 18 जनवरी, 3 जून और 10 दिसंबर में ये लॉन्च की गई थी, ठीक है। तो ऐसे करके ये 7 टाइम्स में ये इसकी फायर, इसकी टेस्टिंग की गई थी, ठीक है। और ये जो था ये 8वां इसका ट्रायल था और ये सक्सेसफुली एबल मतलब कैपेबल हुआ हिटिंग द टारगेट, टारगेट को हिट करने में ये सक्सेस हुआ, ठीक है। Agni 5 has a 17 metre height. इसकी अगर मैं आपको कुछ स्पेसिफिकेशन बताऊं तो मैं आपको स्पेसिफिकेशन अलग से बताता हूं, आप लिख लीजिए। इसकी जो लेंथ है, इसकी जो लेंथ है वो कितनी है, 17.5 मीटर इसकी लेंथ है। डायमीटर अगर आपको पूछा जाए तो डायमीटर आप लिख लीजिए 2 मीटर इसकी डायमीटर है, ठीक है। एंड वॉरहेड कितनी, वॉरहेड कैपेसिटी कितनी है इसकी, वॉरहेड कैपेसिटी 1500 किलोग्राम तक, 1500 किलोग्राम तक ये उठा सकता है। इसके अंदर प्रोपेलेंट क्या यूज़ किया गया है फॉर फायर के लिए, फायर के लिए प्रोपेलेंट क्या यूज़ किया गया है, that is solid, solid and fuel, solid fuel का प्रोपेलेंट यूज़ किया गया है, ठीक है। और इसकी रेंज मैं आपको बता दिया approximately 5000 kilometre, 5500 kilometre to 8000 kilometre. China अभी भी इसको बोलता है कि नहीं आप हमसे झूठ बोल रहे हैं, आप 5000 नहीं है, इसकी रेंज लगभग 8000 किलोमीटर के आसपास है, ठीक है। ये एक वॉरहेड को लेके जा सकता है जो कि 1500 किलोग्राम तक का वॉरहेड इसकी कैपेसिटी है। और ये nuclear weapon, strategic nuclear weapon type के वॉरहेड्स को भी ले जाने में कैपेबल है, जो कि बैटल फील्ड में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। अग्नि 6 के ऊपर काम चल रहा है, जैसा कि मैंने आपको बताया Agni5 तो हो गया है, ठीक है। अग्नि 6 के ऊपर भी इंडिया काम कर रहा है, ठीक है। और ये सारा चीज़, ये जो सारा सिलसिला है ना, सब शुरू हुआ था कब से, 1989 से, जब इंडिया और पाकिस्तान अपनी फर्स्ट मिसाइल को टेस्ट फायर किए थे, ठीक है। उसके बाद से ये सारी चीज़ें शुरू हो गई कि, और ये, ये भी बोला जाता है कि अगर अब इंडिया कोई मिसाइल ऐसी मिसाइल्स को अगर वो करेगा, फायर करेगा, तो इसके ऊपर सैंक्शन पुट किए जाएंगे। इसके ये चाइना इसके पे भी क्लेम करता है, ठीक है। तो ये सारा चीज़ें यहीं से शुरू होती है। But of course instead of this DRDO is developing Agni 6, इस ये सबको छोड़कर डीआरडीओ क्या कर रहा है, अग्नि 6 का डेवलपमेंट करना शुरू कर दिया, जिसकी रेंज मिनिमम एवरेज होगी आठ हज़ार किलोमीटर, मैक्सिमम कोई भी नहीं जानता, लगभग दस हज़ार तक बोला जाता है, जो कि दस न्यूक्लियर वॉरहेड्स को ले जाने में कैपेबल होगा, ठीक है। एंड ये इसको इस तरह ये डिज़ाइन किया जाएगा, डेवलप किया जाएगा कि ये सबमरीन से भी लॉन्च हो जाए और from the land based launcher से भी इसको लॉन्च कर दिया जा सके, ठीक है। सो इस टाइप के अगर हमारे पास कुछ आ जाए तो बहुत अच्छा होगा हमारे पास इस टाइप का अगर मिसाइल होने से। अगर इसको, इसका हम कंपेयर अगर चाइना के डी एफ सेवेंटीन मिसाइल से करें तो कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है उसके सामने ये डी एफ सेवेंटीन, ठीक है। आ, इसकी आप देख सकते हैं दो हज़ार किलोमीटर तक इसकी वॉरहेड को ले जाने की कैपेसिटी है, ठीक है। दो हज़ार किलोमीटर तक इसको ले जाने की कैपेसिटी है, ठीक है। एक इनका क्या है, मीडियम रेंज मिसाइल है, मीडियम हाइपरसोनिक रेंज मिसाइल है, ठीक है। तो हमारा ये Agni5 से इनका कोई कंपैरिजन ही नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। सो Agni5 एक बहुत ही यूनिक डिस्कवरी की गई by the by the D R D O. D R D O के द्वारा Agni5 की बहुत ही यूनिक डिस्कवरी की गई थी, जो अभी लॉन्च हुआ है ट्वेंटी सेवेंथ अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन, ठीक है। ये डेट आप याद रखिएगा, ठीक है, नोट डाउन कर लीजिए इस डेट को, ठीक है। सो होप गाइज आज के लिए बस वीडियो में इतना ही। आपको हमारे वीडियो से, मैं उम्मीद करता हूँ आपको हमारी वीडियो से बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अगर आपको नहीं मिली है तो मैं आपको एक वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहाँ से भी आप अगर ज़्यादा डिटेल में जाना चाहते हैं तो वहाँ से भी आप जाकर देख सकते हैं, ठीक है। उसमें मैंने आपको क्लासिफिकेशन ऑफ बताया है कि कौन सी कौन सी किस टाइप की मिसाइल्स होती है, ठीक है, तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं। So that's it for today's video. Thank you for watching my video. Thanks and have a nice day. Tata, bye bye.